हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कटल की बहुत ज्यादा टेस्टी सी रस्पी थोड़ा से डिफ्रेंड तरीके से मैं बताई हूं इसकी ग्रेवी जो है तो जरूर ट्राय करना तो इधर मैं क्या करी हूं क्याटाल जो है इसे कट कर लिए उनको साफ कर लिए पानी से और ज्यादा छोटे नहीं कट करना है उसके बाद इधर हमें ग्रेवी बनाने के लिए मैं इधर एक चतनी बनाऊंगी तो इधर लैसुन अद्रक और मिर्च लेना है तीखा अपने तो थोड़ा सा पानी डालके ना इसका एक बारीक पेश्ट बना लेंगे चतनी बना लेंगे तो यह देखे हो गया है इसको हम रग देते हैं साइड में और इधर ना कूकर में बनाने वाली में तो तेल थोड़ा सा इधर चादा लेना क्योंकि हमें जो कटाहल है वो हम करेंगे तो यह देखे हलके से फ्राई हो गया है अब इनको निकाल लेते हैं तेल छान के ऐसे साइट से तो सारे कटल में ऐसे फ्राई कर ली थी ऐसी तेल में हम डाल देंगे जीरा राई में थी और यह खड़ी मसाले थोड़ा सा डाल देंगे इनको चटकने देंगे उस तो ज्यादा बारिक हम मतलब ज्यादा भुनना नहीं है मतलब अच्छे से भून जाए पैयाज हमारा क्यों मसाले जो ग्रेवी वाली जो अच्छे से भुनना जरूरी है मसाला तो यह पैयाज को हलका सा हम भून लेंगे उसके बाद इधर हम डाल देते हैं कशूरी मेथी, थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल देंगे इसे बहुत यह अचा टेश्ट आता है, अगर आपके पास है ना तो जरूर डालना, तो हाथों से थोड़ा सा क्रेस्ट करके ऐसे डाल देते हैं, उसको मिक्स कर लेंगे, तो चो प्य एसको भी भूनेंगे थोड़ा देर इसको भूणने के बाद इसमें हम डाल देंगे सुखे मसाले तो इसमेर मोगतर यूँभी लाल मिर्च खलदी पाउडर और धनिया पाउडर और इधर डाल देंगे हम नमक टेस्ट के अकार्डिंग नमक डाल देंगे फिर मुझे कम लगेगा तो मैं और डाल दूँगी तो नमक डालने के बाद गैस को इधर मेडियम फ्लेम में करके और अच्छे से इसको भूनेंगे मसालों को जब यह मसाला भून जाएगा तो इधर हम डाल देंगे टमाटर की प्यूरी तो अब देखना मसाला बहुत ज़्यादा टेस्टी लगा था इस तरीके से ज़लू ट्राइक करना आप तो यह देखिए टमाटर की प्यूरी डाल दिये हैं हम इसको भी डालके ब्हूनेंगे मसालों के साथ अच्छे से जब हमारा यह मसाला भून जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे जो फ्राइ की हुए कटःल थे वो सारे डाल देंगे तो यह सारा डाल देते हैं हम और इनको हम मसालों के साथ में अच्छे से भुनेंगे उसके अधीस में पानी डाल देंगे तो पानी आप अपने हिसाब से ग्रेवी में जैसा आपको पसंदो वैसा आप डाल सकते हो तो इसमें पानी डाल देंगे अब क्यूंकि पानी में थोड़ा सा कमी दालूंगी क्योंकि गुकर में पना रहे हैं तो पानी इसका नहीं जलता है क्योंकि ज्यादनה सीठी थोड़ाय सी थे कड हला लगा करनद में 2 सीटी लगांगे ज्यादने दो सी चल आ़र। अधा के आसे इसा कड आरेunden के बाद तो वो बहुत जल्दी से गल जाते हैं तो दो सीटी बात मैं मतलब देख रही हूं तो कटाल बहुत अच्छे से पक गए थे यह देखिए बहुत अच्छी बनी है सबजी आप जरू ट्राय करना बहुत ज़्यादा पसंद आएगी यह रेस्पी आपको और तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते बढ़ा सकते क्या क्योंकि मैं थोड़ा सा थीखा कम बनाती हूं और यह कटाल मैं आपको दिखाती हूं किते अच्छे से पक गए है तो यह देखिए किते अच्छे से पक गए है बिल्कुत soft हो गया है कटाल हमारा तो बस इधर हम डाल देंगे लाश्ट में हरधनिया डाल देंगे गरम मसाला में इधर तिखाना भूल गई थी मैं डाली थी बटो इसकी फोग गया था उधर यह रधनिया भी डाल देंगे इसको मिक्स कर लेते हैं और बस निकाल लेंगे हम प्लेट में अपना जो सगजी है वीडियो अच्छा लगे तो फ्लीज लाइक शेयर जरूर करना और मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच फ्रेंड्स बाइ टेक केर